हेलो गाइज आपका हमारा एक नए वीडियो में स्वागत है इस वीडियो में आपको बहुत सारे रेंडम इंट्रेस्टिंग और फन फेक्ट जानने को मिलेंगे तो फिर वीडियो को एंड तक देखते रहिए और कमेंट सेक्शन में बताईए कि आपको कौन सा फेक्ट जाद इंट्रेस्टिंग लगा नंबर वांग आप लोगों को तो पता होगा कि कोक्रोजेश जादा तर अंडा देते हैं जिनसे उनके बच्चे निकलते हैं पर मैं आपको बता दूं कि माडगास कन हिसिंग नाम का एक कोक्रोज स्पेसिस है जो डायरेटली बच्चा पैदा करते हैं बिना अंडे दिये नंबर टू आप लोग तो ऑस्ट्रीज देखे होंगे ऑस्ट्रीज देखने में तो बहुत क्यूट और सान दिखते हैं पर मैं आपको बता दूं कि ये क्यूट ऑस्ट्रीज का एक कीक इतना पावर्फुल होता है कि एक लायन भी मर सकता है इसके कीक से खाली यही नहीं ऑस्ट्रीज घोडों से भी तेज भाग सकते हैं और मेल ऑस्ट्रीज सेर के तरह दाहाड सकते हैं नमबर थ्री क्या आपको पता है कि सिंगापूर में च्विंगम्स एलाउट नहीं है जी हाँ 1992 में सिंगापूर में च्विंगम्स को बेचना और इस्तमाल करना गेर कानूनी कर दिया गया था फिर 2004 के चलते ये डिसाइड किया गया कि खाली एक्सेप्सिनल केस में च्विंगम्स को खा सकते हैं जो कि खाली डॉक्टर्स और फार्मासिट्स से मिलते हैं और ये निकोटिंग च्विंगम्स है हाला कि बाकी च्विंगम्स यहाँ पे बेंड है नमबर फूर क्या आपको पता है कि गोल्ड फीस एक ऐसा अकेला मचली है जो इंफ्रारेड रेज और अल्ट्रावालेड रेज को अपने आँखों से देख सकती है हम इंसानों को इंफ्रारेड रेज बहुत गरम लगता है गोल्ड फीस ऐसा इसलिए कर पाते हैं क्यूंकि उनके आँखों में चार तरीके का कॉन सेल्स मोजुद रेता है ये कॉन सेल्स रेड ग्रीन ब्लू और अल्ट्रावालेड रेज को बहुत सेंसिटिव होता है नमबर फाइब क्या आपको पता था कि गाजर का असली रंग औरेंज नहीं था जी हाँ गाजर का ओरिजिनल कलर परपल या वाइट हुआ करता था फिर एंसेन टाइम्स में एक न्यूटेशन हुआ जिसमें परपल केरट दीरे-दीरे येलो केरट में बदलने लगे उसी के चलते यलो केरट से औरेंज केरट में कनफर्ट हो गया जो आज हम लोग खाते हैं नमबर सिक्स क्या आपको पता है कि क्रोकोडाइल्स यानि मगर मच पत्थर खाते हैं जी हाँ क्रोकोडाइल्स जानबुच के पत्थर खाते हैं ताकि वो पानी के गहराई तक जा सके फिर काफी रिसर्च के बाद साइंटिस्ट लोगों ने ये पाया कि क्रोकोडाइल्स पानी के अंदर ज्यादा देड तक रहने के लिए पत्थर खाते हैं वैसे पत्थर खाना मगर अच्छों के लिए बहुत ही मात्पुन साबित हुआ है क्योंकि पत्थर खाने से उनका डाइजेशन भी अच्छा रहता है नमबर सेवन क्या आपको पता है स्टार टर्क एक पहली ऐसी सो था जिसमें एक एपिसोड में टीवी पर पहली बार किस देखने को मिला था इससे पहले कोई टीवी सो में किस नहीं था ये किस जेंश टीक करक और लुटेनेंट उहुरा के बीच 22 नवेंबर 1968 को हुआ था दरासल ये एक ब्रिटिश टीवी सो था नमबर एट क्या आपको ये पहले पता था कि स्नेल्स तीन सालों तक लगातार सो सकते हैं जैसे कि आपको पता होगा कि स्नेल्स को जिन्दा रहने के लिए मौस्टर क्लाइमेट चाहिए इसलिए ज़्यादा तर स्नेल्स बारिस के मौसम में देखने को मिलते हैं पर कभी-कभी क्या होता है कि ज़्यादा गर्मी या सर्दी से बचने के लिए वो अपने सेल्स में तीन सालों तक सो जाते हैं और मैं आपको बता दूँ कि स्नेल्स 99 मिलियन यर्स पुराने हैं मेरा मतलब स्नेल्स इस धर्ती पे डाइनोसोर्स से पहले आये थे नंबर 9 क्या आपको पता है कि दूद का रंग वाइट क्यों है? जी मैं आपको बताता हूँ दूद का कलर वाइट इसलिए है क्योंकि उसमें कैसिन नामक एक प्रोटिन मौजुद है जिसका कलर वाइट है और यही नहीं जैसे कि आपको पता होगा दूद में प्रोटिन के साथ साथ फेड भी रहता है और फेट का कलर भी हुआइट रहता है इसी कारण से दूध हमेशा से वाइट कलर रहता है नमबर 10 क्या आपको पता है ज़्यादा तर लिप्स्टिक्स मचली के चमड़ी से बनती है जिसको एक टाइप का परल एसेंस भी बोला जाता है नमबर 11 क्या आपको पता है बुसली 1958 में होंग कोंग के चाचा डेंस का चैंपियन रह चुके हैं और वो अमरिका का सेंट लेंसिस को नामक सहर में पैदा हुए थे बस यही नहीं उनके दादा जी एक जर्मान थे इससे पता चलता है कि बुसली पार्टली जर्मान भी थे पनफर्टेबल फिल नहीं होता था और आपको यह जानकर हैरानी होगी कि बुसली पांच हजार पंचेस ट्रेक्टिस क्या करते थे हर दिन नमबर 12 क्या आपको पता है तो वाइट राइनोसरस और एलिफेंट के बाद हिपोपोटामोस को तीसरा सबसे बड़ा लेंड मैमल माना जाता है नमबर 13 क्या आपको पता है कि आभाकाडो में ज़्यादा प्रोटीन रहता है बाकी सब फ्रूट से आभाकाडो कुछ कैंसर ट्रीट करने के लिए भी इस्तमाल होता है और यह भी माना जाता है कि कैंसर जैसे प्रोश्टेट और कोलोन कैंसर के रिस्क को भी कम करता है हाला कि कैंसर के साथ साथ आर्थ्रेटीज, ओस्टियोपोरोसिस, इंफ्लामेशन और यहां तक डिप्रेशन कम करने में भी मदद करता है आभाकड़ आपके डिजेशन के लिए बहुत महत्पुन हो सकता है क्यूंकि इसमें जो फाइबर मौजूद है वो कॉंस्टिपेशन होने से रोख सकता है नमबर 14, क्या आपको पता है जेली फिस और क्रे फिस के नाम पे तो फिस है पर असलियत में वो फिस नहीं है और यही नहीं आपको यह जानकर हैरानी होगी कि आप लोग जो स्ट्रीम, क्रैब्स और लॉबस्टर खाते हैं वो मचलिया नहीं है वो एट टाइप के बक्स और इंसेक्ट्स है वेल आप लोग जानना नहीं चाहेंगे कि उनका खाना क्या है मैं आपको बताता हूँ ये ज़्यादा तर मरे हुए मचली या फिर जानवर के डेड बोडी पे डिपेंड करते हैं गाइस आप लोग तो फ्लेमिंगो देखे ही होंगे मैं आपको बता दूं कि फ्लेमिंगो का असली कलर पिंक नहीं है फ्लेमिंगो जब पेदा होते हैं तब वो वाइट या ग्रे कलर होते हैं पर टाइम के चलते वो एक ब्लू-ग्रीन आलगे नामक एक बेक्टेरिया खाते हैं जिससे उनके बोडी का कलर वाइट और ग्रे से पिंक हो जाता है और ये आलगे जैसे छोटे मचली स्रीम्स में मौजुद होते हैं आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इस दुनिया में ब्लू फ्लेमिंगोज भी मौजुद है पूरे धर्ती पे खाली 13 फ्लेमिंगोज मौजुद है जो ड्यूक्स वे चिकागो और यूएसे के जू में देखने को मिलते हैं आप लोग बहुत सारे रंग के चिकेन देखे होंगे जैसे ब्राउन कॉफी कलर और यहां तक वाइट कलर भी पर मैं बता दूँ ये ब्लैक चिकेन इतने काले हैं कि इसके स्किन से लेकर इसके अंडे भी काले हैं और यहां तक इसके अंदर का हड़ी और मांस भी काला रंका है और लोगों का ये मानना है कि इस चिकेन में 25-27% प्रोटीन मौझूद है जो एक नॉर्मल चिकेन में मौझूद नहीं है और ये चिकेन मार्केट में बहुत अच्छे प्राइस में बेचा जाता है आज के लिए इतना ही था अगर आपको वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना और अगर आप हमारे चैनल पर ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ओन कर दीजिए तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टेक केर और बाई बाई